सत श्री अकाल जी, this is me advocate gurjant singh. आशा करता हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे। साथियों, आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि भी कैसे कोर्ट cognizance लेती है किसी भी मामले के अंदर, किसी भी मामले के अंदर कोर्ट कैसे संज्ञान लेती है। तो सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि भी cognizance होता क्या है। सो देखिए, cognizance का मतलब है जब कोई प्रिसाइडिंग ऑफिसर किसी कोर्ट का अपने जुडिशियल माइंड को अप्लाई करता है और अप्रोप्रिएट ऑर्डर्स पास करता है हर एक रिलेवेंट स्टेज के ऊपर, जो भी मामला उसके आगे पेंडिंग पड़ा है उसे हम क्या कहते हैं, cognizance लेना कहते हैं। अब जो ये cognizance है ये लिया जाएगा as per the procedure prescribed by the law. अब जब कोई भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर किसी मामले को कंसिडरेशन में लेगा तो इन ती-, तीन चीजों के बारे में ध्यान रखेगा। वो क्या है? कंप्लेंट ऑफ फैक्ट्स, भी कंप्लेंट के अंदर क्या फैक्ट्स हैं उसको ध्यान रखेंगे। पुलिस रिपोर्ट है तो उसको देखेंगे, या फिर कोई इंफॉर्मेशन रिसीव हुई है किसी ऐसे पर्सन द्वारा जो कि पुलिस ऑफिसर नहीं है, या फिर उनकी नॉलेज में ऑलरेडी है कि भी कोई ऐसा मैटर हुआ है, कोई ऐसा ऑफेंस हुआ है, तो वो उसके ऊपर भी cognizance ले सकते हैं अपने आप से। अब देखते हैं कि कोर्ट ऑफ सेशन में ट्रायल कैसे चलते हैं। देखिए, आईपीसी के अंदर कुछ ऐसे ऑफेंसेस हैं जो कि ट्रायल किए जाते हैं सेशन कोर्ट द्वारा। अब जो इसके अंदर प्रिसाइडेड ऑफिसर होते हैं वो होते हैं सेशन जज और एडिशनल सेशन जज। अब जब कभी भी इनके पास केस आता है तो सीधा केस इनके पास नहीं आता है। देखिए, जब भी किसी मुजरिम को पेश किया जाता है उसे पेश किया जाता है before the magistrate. So magistrate देखेंगे कि भी क्या वो उन जो ऑफेंसेस पुलिस ने चार्जशीट के अंदर पेश कर रखे हैं, फाइल लिख रखे हैं, क्या वो उनको एंटरटेन कर सकते हैं। अगर नहीं कर सकते और उन्हें लगता है कि भी ये तो कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा ट्रायल किया जाएगा, इसको देखा जाएगा, तो फिर वो क्या करते हैं, वो कमिट कर देते हैं उस केस को to the court of session. अब जब भी केस को कमिट किया जा रहा है टू कोर्ट ऑफ सेशन, तो अक्यूज को बताया जाएगा मजिस्ट्रेट कोर्ट द्वारा कि भी आपका केस जो है कोर्ट ऑफ सेशन के अंदर फर्दर प्रोसीडिंग के लिए आगे दे दिया गया है। अब जब फाइल रीच करती है कोर्ट ऑफ सेशन के अंदर तो ज-, जो सेशन जज है या तो वो खुद की, खुद के लिए उस केस को रख सकते हैं, उसको डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं, या फिर वो एडिशनल सेशन जज को वो केस दे सकते हैं आगे कि भी आप इसको डिस्पोज ऑफ कर दीजिए। सो देखिए, डेजिग्नेटेड कोर्ट्स के बारे में अगर बात करें तो डेजिग्नेटेड कोर्ट्स का क्या होता है कि भी ये ना स्पेशली कॉन्स्टिट्यूटेड कोर्ट्स होते हैं अंडर स्पेशल एक्ट्स। सो जो भी चालान है वो डायरेक्टली पेश होता है डेजिग्नेटेड कोर्ट के आगे और वो सारी की सारी लीगल फॉर्मेलिटीज पूरी करते हैं जैसे कि आम कोर्ट्स के अंदर होता है। For example, narcotic drug and psychotropic substance act का अगर देखा जाए, अगर क्वांटिटी स्मॉल नहीं है किसी ड्रग की जो पकड़ा गया है पुलिस द्वारा, तो उस केस को पेश किया जाएगा बिफोर the जज। ओके, और अगर क्वांटिटी स्मॉल है तो उसे क्या कर दिया जाएगा, मैजिस्ट्रेट के सामने पेश कर दिया जाएगा स्पेशल कोर्ट के। ऐसे ही आ जाता है जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड। अगर मान लीजिए कोई जुवेनाइल ने क्राइम कर दिया है, उसके अगेंस्ट कोई केस रजिस्टर हो गया है, तो जुवेनाइल क्या होता है सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है। देखिए जो जुवेनाइल होता है वो होता है कोई भी पर्सन जो बिलो the age of 18 है उसे हम क्या कहेंगे, वो जुवेनाइल है। ठीक है, जब भी उसने ऑफेंस किया था तो तब उसकी उम्र क्या थी ये देखा जाता है सबसे पहले। तो उसे क्या है, जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के अंदर भेजा जाता है, जिसके अंदर दो मेंबर होते हैं और एक प्रिंसिपल मैजिस्ट्रेट होता है जो कि डील करते हैं केसेस के साथ। अब कभी भी जब भी जुवेनाइल को, किसी बच्चे को जो 18 साल से नीचे का है, जब उसको पुलिस द्वारा अरेस्ट किया जाता है तो उसे नॉर्मली क्या होता है कि भी मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है। जो रेगुलर, रेगु-, जो रेगुलर क्रिमिनल कोर्ट होती है उसके आगे अक्यूज को पेश किया जाता है, उस जुवेनाइल को पेश किया जाता है। अब जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है उसके नोटिस में ये चीज़ डाल दी जाती है कि भी जो ये पर्सन है जब इसने ऑफेंस कमिट किया था तब ये बिलो the age of 18 था, और जब मैजिस्ट्रेट को लगता है कि भी हाँ ये पर्सन जो है बिलो the age of 18 है, तो जो क्या है केस को जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के अंदर भेज दिया जाता है ताकि फर्दर प्रोसीडिंग चल सकें, और जो रेगुलर कोर्ट है वो उस जुवेनाइल को ट्राई नहीं कर सकती हैं। ऐसे ही महिला कोर्ट्स आ जाती हैं। महिला कोर्ट्स के अंदर क्या है, जो भी क्रिमिनल केस रिलेट करते हैं वुमेन्स के, वुमेन से जो भी केस रिलेट करते हैं वो महिला कोर्ट्स के अंदर जाते हैं। जैसे कि मेंटेनेंस ऑफ वाइफ हो गया, चिल्ड्रन हो गया, पेरेंट्स हो गया, क्रुएल्टी ऑफ वुमेन हो गया, मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ आर्टिकल्स हो गया जैसे कि स्त्रीधन, and outraging the modesty of a woman, criminal intimidation of a woman, section 506 are dealt with this courts. तो ये जो महिला कोर्ट्स हैं इन केसेस को देखती हैं। ऐसे ही फैमिली कोर्ट्स आ जाते हैं। फैमिली कोर्ट्स के अंदर क्या होता है कि भी जो मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स होते हैं वो फैमिली कोर्ट्स द्वारा देखे जाते हैं। अब जो फैमिली कोर्ट्स होते हैं ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के अंदर बनाई गई हैं, इनकी जुरिडिक्शंस भी सेटअप कर रखी हैं स्पेशल एक्ट के अंदर। इन कोर्ट्स को इनेक्ट करने के लिए एक्ट के अंदर ऑलरेडी लिख रखा है कि भी फैमिली कोर्ट्स होने चाहिए। सो ये था कि भी कैसे कोर्ट्स cognizance लेते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कोर्ट, जैसे कोर्ट ऑफ सेशन कैसे लेता है, कोर्ट ऑफ सेशन के पास कैस, केस कैसे आता है, ऐसे ही डेजिग्नेटेड कोर्ट्स आ जाते हैं, ऐसे ही महिला कोर्ट्स आ जाते हैं और फैमिली कोर्ट्स आ जाते हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को ये जानकारी लाभदायक लगी हो। लाभदायक लगी हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन रेगुलर मिलती रहे। और हाँ, लाइक कमेंट करना मत भूलिएगा। मुझे बताइएगा आपको मेरा कंटेंट कैसा लगा, आपको समझ आया कि भी कोर्ट कैसे cognizance लेते हैं। धन्यवाद।